जैहन असीवन अफनीता राजपुद फ्रम गौवर्मन कॉलेज सेक्टर वान पंच कुला आज मैं और मेरे साथ साथ जो मेरे कैडिट्स हैं वो कैसे अपने आपको फिट रख रहे हैं इसकी ऊपर चर्चा करेंगे सबसे पहले तो फिट इंडिया मूव्मेंट यह मूव्मेंट मूदी जी ने इंदरा गांधी स्टेडियम जो की न्यू दिली में स्टित है वहां से लॉंच किया था कब किया था 29 अगस 2019 को और इस दिन नैशनल स्पोर्ट्स डेबी होता है पर बात करना है आज कि हमें अपने आपको फिट क्यों रखना चाहिए और कैसे रखें हम अपने आपको फिट तो क्यों रखना चाहिए क्योंकि अगर आप फिट रहेंगे तो आप स्वास्ते तो हम कैसे रहते हैं मुफिल आके बैठे होते हैं तो इसलिए अपने आपको फिट रखना जुरूरी है और अगर मैं बात करूं कि हम फिट अपने आपको कैसे रख सकते हैं तो आप डांस कर सकते हैं योगा कर सकते हैं रणिंग कर सकते हैं कोई भी एक्सिसाइज कर सकते है और जानते हैं क्या जब आप घर के कोई भी काम करते हैं जैसे आप अपनी घर की सीरियां चर रहे हैं तो भी वो एक्सेसाइज है बरतन धो रहे हैं जारू मार रहे हैं पोचा लगा रहे हैं सब एक्सेसाइज ही तो है वो कभी हाथ की होती है कभी पैर की होती है तो कभी हम सिर्फ हाथ हाथ का काम है तो उसमें भी आपकी उंगलियों का वह हो रहा है तो ऐसे ही आप करते रहिए ट Tok फिर्फ न रही न, पिर्फ एुरोगई घ्काओन कर फो चाहर है भाहित है, ह sprechen है मैं भी आपकाण बड़़र और मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगी अपने साथ साथ अपने परियावनन को भी फिट रखें क्योंकि मूवमेंट का नाम है फिट इंडिया मूवमेंट और यह अपके केंड्रित नहीं आपके आसपास के लोग और जो आपका भारत देश है उसके भारत देश को आप कैसे सवस्त रखेंगे भारत देश को सवस्त रखने के लिए इंद पेरपोधे तो जैसे अभी भी हम बात करें कोविड की तो आजकल लोग मास्क लगाके तो घूम रहे हैं पर वही मास्क ग्लव्ज और फेश शील जो लोग यूज कर रहे हैं वही सरक किनारे गिरेवे में असराते हैं तो वह ना करें एक दम भी ना करें एक तो अगर वह कोई चू लेता ह तो उसका कॉंटामिनेशन तो होगा पर वह गंदगी है जिसके वज़े से हमारे इंडिया फिट नहीं अस्वस्त होता है तो ऐसे ही अच्छे काम करें गंदे काम नहीं करने हैं अब मैं आपको एक और अवश्यक सूचना देना चाहूंगी आज यानिकी 24 सितंबर को मोदी सारी 11 बजे इंडिया डायलोग प्रोग्राम लॉंच करें अब इस प्रोग्राम में आप भारत के कई खेल से जूरेवे लोग डायेटीशन्स हैं जो अच्छे बड़े हैं बड़े कलाकारों के डायेटीशन्स हैं उनसे बात करने का मौका मिलेगा आपको मैं उसका लिंक ड जै हिंद।